स्वागत है। आज हम बाजरी के खिचड़ी तो हमने पहले बताई थी, आज हम सौराष्ट्र के kathiyavadi vade बता रहे हैं। वो वर्षाबेन दवे जो आपको बताएंगे। अब पहले दही है, एक चम्मच, दो चम्मच दही है।
दही खांड,
ये बाजरे का आटा है, ये चौकर का आटा है जिसे गुजराती में भाखरी का लोट बोलते हैं और हिंदी में उसे चौकर का आटा बोलते हैं।
बाजरी भाखरीનો જડ, चीनी,
ये है चीनी, शुगर। अब इससे बजाय आप गुड़ भी ले सकते हो। ये है तिल, ये है हरा लहसुन और अदरक, और ये है सूजी, सूजी यानी रवा।
लहसुन
फिर से देख लेते हैं। ये है धनिया, एक दो चम्मच है, दो चम्मच दही, ये बाजरे का आटा है, ये है चौकर का आटा जिसे भाखरी का लोट बोला जाता है, ये है चीनी, ये है तिल और ये है हरा लहसुन और अदरक, इसकी पेस्ट कर देना है। और ये है सूजी और रवा जिसे बोलते हैं।
थोड़ा ऑयल,
अब हमें ये आटा कैसे बनाना है, तो इसमें आपने कितने गेहूं का, सॉरी, इसमें आपने बाजरे का आटा कितना डाला?
बाजरी दो वाटकी,
दो बाट की, दो कटोरी बाजरी का आटा डाला है। और चौकर का आटा आधा कटोरी चौकर का आटा डाला है और आधा आ, सूजी का डाला है, आधा कटोरी सूजी का आटा डाला है।
आधी आधा आधी आधा सोजी सोजी
और ये सब जो आपको ये लहसुन आदू की पेस्ट, धनिया, दही, ये लहसुन आदू की पेस्ट, धनिया, दही और ये है चीनी और ये तल तिल, ये सब इसमें मिलाना है आपको, बराबर। आपको पहले फिर से बता दे कि दो कटोरी बाजरी का आटा, आधा कटोरी चौकर का आटा और आधा कटोर
और सब मसाले डाले, नमक,
ये सूजी दिखा, सूजी आपको डालनी है, सही है। अब इसमें क्या आपको ऑयल डालना है? कितने चम्मच डाला है आपने इसमें ऑयल? इसमें ये सब मिलाने के बाद चार चम्मच ऑयल डाल के, हाँ, नहीं थोड़ा कट्ठा नहीं थोड़ा ढीला, ऐसा आटा आप बनाइए। पानी से बनाया ना, दही से, हाँ।
दही पर दही दही खांड
तो ये आटे में सब ये मसाले, ये, ये और ये ये और ये इतना एक, दो, तीन, चार, पाँच मिलाया इन तीनों आटों में। तो ये था दो कटोरी आटा, ये था आधा कटोरी और ये था आधा कटोरी। इसके बाद इसमें कितना चम्मच हल्दी डाला आपने?
आधा।
आधा चम्मच हल्दी,
दो चम्मच
दो चम्मच मिर्ची और दो चम्मच धनिया पाउडर डाला।
हरी मिर्च लाल मिर्च, धनिया, तीन चम्मच नमक, तीन चम्मच नमक।
और आप नमक जो हिसाब से खाते हो वो हिसाब से दो चम्मच उन्होंने दो या तीन चम्मच आपको जितना टेस्ट पसंद है उतने हिसाब से आप नमक डालिए। और आटा ऐसे बनाइए जैसे हमारी उंगली इजीली अंदर जा सकती है, बराबर। अब वर्षा बहन ने आटा गूंद के तैयार रखा है। चलिए वर्षा बहन, बड़े कैसे बनते हैं वो आप दिखाइए, दो लगा के आप दिखाइए। हाँ, छोटे छोटे ऐसे तिल लगाइए आप। हाँ देखिए, साइड में आप तेल गरम करना रख दिया है ना आपने, साइड में इधर हमने तेल गरम करना रख दिया है। देखो वर्षा बहन कैसे बता रहे हैं। हमारे बड़े तैयार हो चुके हैं, अब इसे परोसा जा रहा है। ये बड़े देखिए कितने अच्छे और क्रिस्पी बने हैं। आप ध्यान से देखिए, ये बाजरे, चौकर और सूजी के आटे से बने हैं। आपके घर में किससे खाया जाता है इसे? ये है सॉस, इसके साथ ये खाया जाता है। देखिए, इसे आधा तोड़ के बताइए। देखिए अंदर से कैसे सीख गए हैं। तो आप ध्यान से देखिए सब। तो इसे सॉस के साथ खाया जाता है और इसको दही के साथ खाया जाता है, चाय के साथ खाया जाता है और खजूर इमली की चटनी के साथ खाया जाता है। अब आप किचन की एक टिप्स तो सुनना चाहेंगे, तो चलिए वर्षा बहन कौन सी टिप्स बता रहे हैं?
हेलो फ्रेंड्स, ये किचन चप्पू है, इससे डूंगरी की स्मेल आती है। हम जब जब डूंगरी प्याज समारते हैं ना तो इसकी स्मेल आती है।
जब हम प्याज हाँ हाँ हाँ
तो इसको स्मेल नहीं आने के कारण वो नींबू पर घिसना चाहिए तो उसकी स्मेल नहीं आएगी आपको।
अच्छा अच्छा, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। किसी को पता नहीं होगा जो आपने बताया।
हाँ thank thank you.
चाकू को जब हम प्याज काटते हैं तो चाकू की स्मेल आती है और दूसरी सब्जियां भी उसमें चा प्याज की स्मेल बैठ जाती है। तो वर्षा बहन ने बताया कि उस पर नींबू घस दो तो प्याज की स्मेल चली जाएगी।
चली जाएगी।
बहुत बढ़िया वर्षा बहन, दोबारा आप अपनी वानगी बताएंगे ना?
Thank you.